आज हम लोग Combination का चौथा टॉपिक लेकर आए हैं। जो Combination में ये जो चौथा टॉपिक है ये बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक है और बेसिक का Combination में ये चौथा टॉपिक, आज ये लास्ट टॉपिक है। आप लोग अच्छा से समझने का प्रयास कीजिएगा। अगर इस टॉपिक को अगर आप लोग समझ लेते हैं बढ़िया से सोल्यूशन करने के लिए, तो बहुत सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम में ये प्रश्न आते हैं और ये सब प्रश्न कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछे हुए भी है और पूछे भी जाते हैं। चलिए आज हम लोग इस लास्ट टॉपिक को, Combination का जो लास्ट टॉपिक है उसको हम लोग देखते हैं और इसको समझते हैं और इसको बहुत आसानी तरीका से हम समझाने के प्रयास करेंगे ताकि आप लोग अच्छा से अच्छा बेहतर ढंग से इस चीज़ को समझ सके। ठीक है, चलिए और सब जो टॉपिक, तीन टॉपिक पढ़ चुके हैं वो काफ़ी आप लोग, हमें उम्मीद है कि आप लोग को बहुत अच्छा लगा होगा। और ये लास्ट टॉपिक है बेसिक में Combination का, और आज का भी टॉपिक आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छा है और अच्छा रहेगा भी। आइए हम लोग अब इस टॉपिक को समझते हैं। तो ये आधारित है एनसीआर पर, जो पिछले तीन टॉपिक में हम लोग एनसीआर के बारे में समझ चुके हैं। फार्मूला होता है फैक्टोरियल एन, फैक्टोरियल आर और फैक्टोरियल एन माइनस आर होता है। आप लोग के फार्मूला बता दिया गया है और यहाँ फार्मूला भी है एनसीआर फैक्टोरियल एन बटा factorial R into factorial N minus R. Same to same उसी पर आधारित ये प्रश्न है और ये प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। ये सब प्रश्न एग्जाम में पूछे जाते हैं। चलिए हम लोग देखते हैं। और यहाँ पर लिखा हुआ है, ये बूंदा जो दिया गया ये अनुपात को सूचित कर रहा है, यानी अनुपात का मेन अर्थ होता है बटा। जैसे आप लोग समझ लीजिएगा, जैसे दो अनुपात तीन का अर्थ होता है दो बटा तीन, इसी को चीज को समझ, जैसे कोई लिखता है एक्स अनुपात वाई अर्थात एक्स बटा वाई, तो इसको हम लोग देखते हैं, ये है अनुपात में, तो इसको पहले हम लोग फैक्टोरियल लिख लेते हैं। Factorial two N, factorial three, factorial two N minus three, यहाँ पर अनुपात है, हमने अनुपात लिख दिया। फिर यहाँ पर लिखते हैं फैक्टोरियल एन, फैक्टोरियल तीन और फैक्टोरियल एन माइनस तीन लिखते हैं। यहाँ ग्यारह अनुपात वन है तो हमने ग्यारह अनुपात वन लिख दिए। तो अभी आप लोग क्या बताएं, अनुपात का रेशियो का मेन अर्थ होता है बाटा में लिखना, तो हम इसको बाटा में लिख रहे हैं, मगर बाटा में लिखने से पहले इसको थोड़ा हम तोड़ देते हैं या बाटा में लिखकर हम इसको तोड़ सकते हैं। तो देखिए बाटा में लिख रहे हैं तो फैक्टोरियल टू एन, फैक्टोरियल तीन और फैक्टोरियल टू एन माइनस तीन, अब पूरा के बटा देते हैं और इसको नीचे लिखते हैं factorial N, factorial three, factorial N minus three बराबर, अब इसको लिखते हैं ग्यारह बटा वन लिखते हैं। ये आपका हो गया। अब आइए इधर, अब इसको हम तोड़ने का प्रयास करते हैं। जैसे जैसे फैक्टोरियल में से निकलेगा तो एक स्टेप आगे बढ़ेगा। तो यहाँ पर जैसे टू एन को निकाले हैं तो N minus two N minus one हो जाएगा, फिर इस टू एन को बाहर करते हैं तो ये हो जाएगा टू एन माइनस टू हो जाएगा। अब इसको लिख देते हैं टू एन माइनस थ्री, क्योंकि फैक्टोरियल में इसलिए रख दिए हैं क्योंकि ऑलरेडी नीचे है, और इसका बटा देते हैं और इसको लिखते हैं फैक्टोरियल तीन और factorial two n minus three. अब पूरा का बटा देते हैं, इसको तोड़ते हैं तो ये n, n minus one, n minus two, इसको फैक्टोरियल लिख देते हैं एन माइनस थ्री। जैसे पीछे की ओर कम होते जाता है, पिछले क्लास में बताए थे जैसे फैक्टोरियल पाँच निकालना है तो आपको पाँच चार तीन दो एक, तो यहाँ पर आप आसानी से समझिएगा। जैसे टू एन को निकालना है तो टू एन को बाहर किए तो इसमें आ जाएगा टू एन माइनस वन, फिर इसको बाहर करेंगे टू एन माइनस टू, फिर इसको बाहर करेंगे टू एन माइनस थ्री, यानी एक एक स्टेप घटते जा रहा है। तो हमने इसलिए इसको फैक्टोरियल में छोड़ दिया है क्योंकि ऑलरेडी नीचे मेरा फैक्टोरियल है जिससे ये आसानी से कट जाएगा, इसी की वजह से हमने इसको छोड़ दिया है। अब इसके नीचे वाला देखेंगे फैक्टोरियल तीन है आपका, और यहाँ पर भी आपका एन माइनस थ्री है फैक्टोरियल, जो यहाँ पर भी देखिए ये भी आसानी से कटेगा और ये भी आसानी से कटेगा, इसी की वजह से हमने छोड़ दिया। अगर ज़्यादा आगे बढ़ाने पर अगर कटने वाला होता तो हम और आगे बढ़ाते हैं, मगर मेरा उतना ही पर कट जा रहा है तो हमको एन को तोड़े हैं। जैसे अब एन को निकालना है फैक्टोरियल तो एन, फिर n minus one, n minus two, n minus three, अब जहाँ तक ले जाना है आप ले जा सकते हैं, इसी तरह से आगे की ओर बढ़ते चला जाएगा। तो उसी तरह से इसको हमने कर दिया। यहाँ पर आपका था ग्यारह बटा वन, तो वन हमने इसको राइट कर दिया। अब देखेंगे जो कटने वाला है उसको हमने काट दिया है और जो बच रहा है उसको रेस्ट में रखेंगे। अब एक यहाँ भी कटने वाला है, इसको हमने काट दिया। अब यहाँ आप लोग समझिएगा कि यहाँ पर लिखा है two n, two n minus one, और यहाँ पर भी है टू एन माइनस टू, और इसके बट्टा में कुछ नहीं है तो इसलिए हमने कुछ नहीं लिखा, ठीक है। अब इसके नीचे देखिएगा बचा हुआ है n, n minus one, n minus two बचा हुआ है, हमने लिख दिया। और यहाँ पर आपका ग्यारह बाई वन है तो हमने ग्यारह बाई आपका वन लिख दिया। अब देखना है यहाँ से एन से एन कट जा रहा है और इसमें से दो कॉमन ले सकते हैं, यहाँ पर दो हम कॉमन निकाल सकते हैं, तो दो कॉमन निकालते हैं तो पहले से दो और फिर एक और दो, ये हो जाएगा टू एन माइनस वन, ये हो जाएगा एन माइनस वन। आप यहाँ ध्यान दीजिए एन माइनस वन और एन माइनस टू, तो यहाँ पर भी देखिए एन माइनस वन से एन माइनस वन कटने वाला है, हमने काट दिया। अब ग्यारह बटा क्या बच गया, वन है, जो अनुपात में था उसको हमने लिख रहा है। अब यहाँ पर और समझ लीजिएगा, थोड़ा एक स्टेप और इधर कर देते हैं। अब यहाँ पर आपका हो जा रहा है चार into two n minus one बटा एन माइनस टू बराबर ग्यारह बटा वन। अब क्रॉस मल्टीप्लीकेशन कर देते हैं, तिरछा तिरछे गुना, तो इधर करते हैं तो ये आपका हो जा रहा है, गुना कर रहे हैं तो चार दुना आठ एन माइनस चार, आइए आपका हो जा रहा है ग्यारह एन माइनस ग्यारह दुना बाईस। अब यहाँ पर हम लोग क्लियर कर दिए। अब इसको सोल्यूशन करेंगे जिसमें एन का वैल्यू निकालना था, यानी इसका एन का वैल्यू निकालना था। अब यहाँ पर देखेंगे माइनस चार है, उधर से लाते हैं प्लस को तो सॉरी माइनस को लाए तो प्लस हो गया, ग्यारह एन है, आठ गया प्लस तो क्या हो गया, माइनस हो गया, तो ये आपका हो गया अठारह हो गया, ये आपका हो गया तीन एन, इसलिए एन बराबर अठारह बटा तीन, तो तीन छक अठारह, अर्थात एन का वैल्यू आपका कितना आएगा इसमें छः आएगा। यही आपका आंसर हो गया। अर्थात ये जो प्रश्न था इसमें एन का वैल्यू कितना आएगा, छः आएगा। अगर आप चाहेंगे इसको चेक करने के लिए तो इस सभी एन के जगह पर आप छः रखेंगे, इसको कटाएंगे, आपका ग्यारह बटा वन आ जाएगा। तो आप इस टॉपिक को समझ गए होंगे। सेम टू सेम एक और टॉपिक है यहाँ जो ऑलरेडी हम लोग लिखे हुए हैं, उसको आप लोग समझने का भी प्रयास कीजिएगा। उस टॉपिक को भी इसी आधार पर हमको समझना है। अब देखिए इसका भी हम लोग सोल्यूशन कर देते हैं, इस टॉपिक का भी सेम टू सेम उसी तरह से करेंगे। जैसे मान लिया कि फैक्टोरियल पंद्रह फैक्टोरियल आर फैक्टोरियल पंद्रह माइनस are करेंगे, फिर इसको बाटा में लिख देते हैं फैक्टोरियल पंद्रह फैक्टोरियल आर माइनस वन और फैक्टोरियल पंद्रह घटाओ आर माइनस है तो ये प्लस हो जाएगा, अब बराबर ग्यारह बटा आपका पाँच लिख दिया। और फिर इसका हम लोग सोल्यूशन कर रहे हैं, तो ध्यान दीजिएगा कि पहला गुने चौथा एक दो तीन है, तो इसको हम लिख देते हैं फैक्टोरियल पंद्रह गुना फैक्टोरियल आर माइनस वन गुना फैक्टोरियल पंद्रह, आई एक ही जोड़ देंगे कितना हो जाएगा आपका सोलह माइनस are हो जाएगा, ठीक है। अब इसको लिखते हैं पंद्रह गुना फैक्टोरियल are Guna factorial पंद्रह माइनस are बराबर ग्यारह बटा पाँच। तो आइए अब हम लोग इसको पूरा सोल्यूशन कर लेते हैं। यहाँ समझते रहिएगा, ध्यान दीजिएगा, बढ़िया तरीका से समझ में आ जाएगा। जैसे पहला प्रॉब्लम सॉल्व किया है उसी तरह से ये दूसरा प्रॉब्लम है। अब यहाँ पंद्रह से पंद्रह हम लोग काट दिए, ठीक है। अब आगे की स्टेप को समझना है, हमको लाना है कितना, इस रिस्पेक्ट में लाना है। तो हम इसको क्या करते हैं, फैक्टोरियल आर माइनस वन को रख ले रहते हैं, ठीक है। और गुना करके इसको हम आगे बढ़ाते हैं तो सोलह माइनस are हो जाएगा। अब एकरा में से एगो घटेगा तो ये हो जाएगा पंद्रह माइनस are हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ आर को बढ़ा रहे हैं तो आर माइनस वन हो जाएगा फैक्टोरियल में। अब यहाँ पंद्रह माइनस are ही रह जाएगा, ग्यारह बटा आपका पाँच रह गया, ठीक है। जो कटने वाला है आप उसको काट दें, ये यहाँ से ये कट गया। अब ये बच रहा है सोलह माइनस are बटा आर और यहाँ बच रहा है ग्यारह बटा पाँच। आप क्रॉस मल्टीप्लीकेशन कीजिए तो यह आ रहा है सोलह पाँचे अस्सी माइनस पाँच आर आई ग्यारह आर. अब यहाँ पर अस्सी हो गया, उधर गया ग्यारह आर में पाँच आर जुट गया तो आपका हो जाएगा कितना सोलह आर. इसलिए आर का वैल्यू निकालना था, आर बराबर अस्सी बटा सोलह काट देंगे आपका आर बराबर पाँच, यानी सोलह पचे अस्सी, यही आपका आंसर हो गया। अर्थात इस आर का मान इसमें आप रखेंगे तो इसको हल करेंगे तो आपका ग्यारह बटा पाँच आंसर आ जाएगा। यही आपका आंसर हुआ। ये आज का टॉपिक आपका समाप्त हो गया।